हाय फ्रेंड, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MPSUCCESSORS में। और आज से मैं स्टार्ट करने वाली हूँ COMPUTER CLASSES जो है कॉमन फॉर ऑल एग्जाम, यानी कि CPCT Madhya Pradesh के एग्ज़ाम जो हैं, जिनमें CPCT EXAM, ITI TO, COPA की जो वैकेंसी निकली हुई है, GROUP-2, GROUP-3, sub engineer, also important for other competitive and entrance test. ठीक है, तो ये जो क्लासेस है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें जो है कॉमन क्लासेस रहेंगी। ये COMPUTER की, COMPUTER का मैं इसमें पूरा ए टू जेड आपको सारा कुछ बताऊंगी, जिसमें आपको थ्योरी प्लस MCQ मिलेंगे और चैप्टर वाइज क्लासेस रहेंगी। मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगी, COMPUTER के फर्स्ट चैप्टर से, यानी कि Introduction of computer से स्टार्ट करूंगी। और उसके बाद सारे जो चैप्टर हैं, जो ITI, TO, COPA वगैरह का पूरा सिलेबस है, CPCT का सिलेबस है, GROUP-2, GROUP-3 वगैरह में भी आप देखते हैं। GROUP-2 में जैसे COMPUTER के 25 क्वेश्चन आते हैं, GROUP-3 में COMPUTER के 14-15 क्वेश्चन आते हैं, ITI TO में 75 क्वेश्चन आते हैं, CPCT में 52 क्वेश्चन आते हैं। तो इस टाइप से ये इंपॉर्टेंट है। और भी आप देखेंगे कि जो, अ, other important other competitive exam है जिसमें COMPUTER एक सब्जेक्ट जो है जिससे भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। और साथ में कुछ एंट्रेंस टेस्ट, जैसे आप लोग देखेंगे कि जो DAHET का टेस्ट होता है उसमें COMPUTER के कुछ क्वेश्चन आते हैं 5-6, है ना, तो उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। और साथ में जो अदर एग्जाम है, जैसे, अ, कॉलेज वगैरह में, मध्य प्रदेश के जो कॉलेज हैं या ऑल इंडिया में भी कॉलेज हैं जिनमें COMPUTER जैसे, अ, सब्जेक्ट है या आता है, जैसे एंट्रेंस टेस्ट वगैरह आप देते हैं, तो जैसे कॉलेज एडमिशन का एंट्रेंस टेस्ट आप लोग देखेंगे, जैसे MCA वगैरह है, बी, BCA वगैरह में एडमिशन आप लेंगे तो उसमें जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसमें COMPUTER के सब्जेक्ट आते हैं, तो ये उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या करूँगी मैं कि पहले आप लोगों को थ्योरी पढ़ाऊँगी, थ्योरी का कुछ मतलब थ्योरी चैप्टर जैसे कंप्लीट करवा दूंगी। जब थ्योरी चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो उसी टॉपिक से जो भी MCQ बनते हैं वो बताऊंगी। और सारे मैं मतलब कि कलेक्शन, अ, कलेक्ट करूंगी सारी जगह से जो भी ये एग्जाम पेपर वगैरह हुए हैं, तो जिससे आप लोगों को, हम्म, अच्छे से सारे समझ में आए और जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं वो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और जल्दी से चैनल को, अ, जाके, अ, वीडियोस को जाके लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, Introduction of computer, COMPUTER एक परिचय यहाँ पे हम करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं इंट्रोडक्शन में क्या है। तो सबसे पहले आता है कि COMPUTER क्या है। अगर हमें COMPUTER पढ़ना है तो पहले COMPUTER के बारे में जानना होगा। तो COMPUTER शब्द अंग्रेजी कंप्यूटर शब्द से बना है, जिसका अर्थ है गणना करना होता है, इसलिए इसे गणक या संगणक भी कहा जाता है। तो आप लोगों को सबसे पहले ये टर्म याद रखना है कि गणक या संगणक COMPUTER का नाम है। हिंदी में ये पूछ लिया जाता है कि COMPUTER का हिंदी में नाम क्या है, तो गणक या संगणक। ठीक है, मोस्टली ये, अ, संगणक ही यूज किया जाता है। ठीक है, अब, अ, इसका आविष्कार कैलकुलेशन करने के लिए हुआ था। पुराने समय में COMPUTER का यूज़ केवल कैलकुलेशन करने के लिए किया गया था, किंतु आजकल इसका यूज़ किसके लिए किया जाता है, तो डॉक्यूमेंट बनाने, email, listening and viewing audio and video, play games, database preparation के साथ साथ और कई कामों में भी किया जा रहा है, जैसे बैंकों में, शैक्षणिक संस्थानों में, कार्यालयों में, घरों में, दुकानों में COMPUTER का उपयोग बहुतायत रूप में किया जा रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे COMPUTER का थोड़ा सा हिंदी में भी देखा, अब इंग्लिश में देख लें, और ये हिंदी इंग्लिश दोनों में बताऊंगी। तो थोड़ा दोनों मीडियम वालों को थोड़ा थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे अब COMPUTER क्या है, तो computer is an electronic device operating under the control of instruction stored in its own memory that can accept input. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है, वो क्या करती है, ऑपरेट करती है कंट्रोल ऑफ इंस्ट्रक्शंस को जो स्टोर रहते हैं इसकी मेमोरी में। ये क्या करती है, डाटा को एक्सेप्ट करती है इनपुट के रूप में, प्रोसेस करती है, है ना, process the data according to specific rules के हिसाब से, और प्रोड्यूस इंफॉर्मेशन आउटपुट, और आउटपुट के रूप में इंफॉर्मेशन को प्रोड्यूस करती है, and store the information for future use, future use के लिए भी इंफॉर्मेशन को स्टोर करती है। तो इस टाइप से ये हो जाएगा। अब इस डायग्राम के थ्रू हम देख लेते हैं तो थोड़ा सा, तो यहाँ पे हम देखें ये इनपुट डिवाइसेस के थ्रू हम इनपुट देते हैं, फिर यहाँ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट उस पर प्रोसेस करता है उस इनपुट पे, और यहाँ पे सेकेंडरी मेमोरी और स्टोरेज है हार्ड डिस्क, और यहाँ पे प्राइमरी मेमोरी या रैम है, है ना। तो इस इसके माध्यम से ये पूरी प्रोसेस यहाँ पे होती है और फिर हमें आउटपुट मिल जाता है। तो इस टाइप से ये पूरा इनपुट प्रोसेस और आउटपुट की प्रोसेस कंप्लीट होती है इस टाइप से COMPUTER में, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं कि COMPUTER का फुल फॉर्म क्या है। तो वैसे मोस्टली ये इंपॉर्टेंट नहीं है, और आप लोग क्या करना है, जो जो मैं इंपॉर्टेंट टर्म बता रही हूँ वो नोट करते चलना है, क्योंकि वो MCQ point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर वगैरह में भी पूछे जाते हैं इनसे क्वेश्चन। बाकी ये जो Introduction of computer, इससे ज़्यादा मतलब क्वेश्चन नहीं आते हैं, तो जो जो मेन है वो मैं यहाँ पर बता रही हूँ। तो आप COMPUTER का फुल फॉर्म देखें तो जो है वो हिंदी में अगर देखें तो अपन पहले यहाँ पे ऐसे ही C O M P U T R लिख लें। तो यहाँ पे देखेंगे सी का है आमतौर पर संचालित मशीन, विशेष रूप से प्रयुक्त तकनीक, शैक्षणिक और अनुसंधान। तो इस टाइप से पूरे COMPUTER का टर्म हो जाएगा। तो COMPUTER एक ऐसी मशीन है जिसका प्रयोग आमतौर पर तकनीकी और शैक्षणिक अनुसंधान के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो COMPUTER का फुल फॉर्म अगर इंग्लिश में देखें तो ये जो है ये आप लोग नोट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। Commonly operated machine particularly used in technical and educational research. तो इन टर्म का हाँ, मतलब कि एक एक वर्ड वाइज यहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पे सी से कॉमन, फिर ओ से ऑपरेटेड, एम से मशीन, पी से पर्टिकुलरली, you से यूज्ड, टी से टेक्निकल, ई से एजुकेशनल और आर से रिसर्च, इस टाइप से ये रहेगा। अब यहाँ पे COMPUTER के भाग देखें तो COMPUTER के बहुत सारे पार्ट होते हैं, उसमें से कुछ देख लेते हैं। जैसे कीबोर्ड है, यहाँ पर मॉनिटर है, साउंड कार्ड है, modem, hard disk drive, memory, motherboard, micro processor, तो इस टाइप से ये रहेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखेंगे COMPUTER मूलतः दो भागों में बटा होता है, ठीक है। तो ये COMPUTER के जो दो मेन पार्ट हैं वो है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, इन दोनों से मिलकर ही COMPUTER बना होता है। तो अब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जान लेते हैं। तो मैंने एक चार्ट बनाया है, इसके माध्यम से ज़्यादा क्लियरली हम ये समझ पाएंगे। सबसे पहले अब बेसिक, तो यहाँ पे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में देखें तो बेसिक में देखें तो पेरिफेरल डिवाइस जो सॉफ्टवेयर्स को स्टोर करते हैं, इनपुट लेते हैं और प्रोसेस करते हैं और रिजल्ट तैयार करते हैं, वो हार्डवेयर है, ठीक है। अब सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, हार्डवेयर के साथ यूजर इंटरेक्शन के लिए उपयोग किए जाने वाले निर्देशों का एक समूह होता है जिसके द्वारा यूजर कुछ कार्य करने के लिए यूजर को आदेश देता है, ठीक है। तो ये है इसका बेसिक।
अब इसमें अगर उद्देश्य देखें तो उद्देश्य क्या है कि जो हार्डवेयर है वो क्या करता है, मशीन स्तर पर कार्य करता है और सॉफ्टवेयर क्या करता है, हार्डवेयर को निर्देश प्रदान करता है। अब अगर प्रकार देखें हम तो प्रकार में जो हार्डवेयर हैं वो कौन-कौन से हैं, हार्डवेयर के प्रकार तो input, output, processing, storage, control, ये सारे हार्डवेयर के प्रकार हैं। अब यहाँ सॉफ्टवेयर का देखें तो system software, application software, programming software, ये सिस्टम, एप्लीकेशन और प्रोग्रामिंग, ये सारे क्या हैं, सॉफ्टवेयर के प्रकार हैं। सहनशीलता देखें तो घर्षण के कारण ये समय के अनुसार ख़राब हो सकते हैं, जो हार्डवेयर है वो ख़राब भी हो सकते हैं समय के साथ, लेकिन सॉफ्टवेयर जो क्या है अधिक टिकाऊ, लेकिन बग समय बीतने के साथ उभर सकते हैं जिसे सुधारा भी जा सकता है, ठीक है। तो अब देखें इनकी प्रकृति या नेचर कैसा है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो हार्डवेयर हैं वो क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं, एक्चुअल होते हैं, और ये आ, मतलब कि जो सॉफ्टवेयर हैं वो क्या होते हैं, अमूर्त होते हैं, हम उन्हें देख नहीं सकते, ठीक है, महसूस मतलब कि उन्हें छू करके महसूस नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए ये है। और जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो वास्तविक एक्चुअल होते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं और छूकर महसूस कर सकते हैं। अब उदाहरण देखें तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट कर लेना इनसे, क्योंकि जो MCQ है वो बनते हैं यहाँ पर कि जैसे कोई भी डिवाइस पूछ लिया तो चार डिवाइस के नाम पूछ लिए, चार डिवाइस के नेम दे दिए तो पूछ लिया कि which of the following is an hardware, ठीक है, इज़ अ हार्डवेयर। तो यहाँ पे पूछ सकते हैं कि हार्ड निम्न में से हार्डवेयर कौन सा है, तो चार डिवाइस के नाम दे दिए, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम लिख दिया, सीपीयू लिख दिया, फिर यहाँ पे ओ वन टू जनरल सॉफ्टवेयर या, या एम एस पावर पॉइंट लिख दिया, तो आपको बताना है कि हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है, तो उसमें क्या हो जाएगी, सीपीयू हार्डवेयर डिवाइस हो जाएगी। तो इस टाइप से आपको जो हार्डवेयर डिवाइस है उनके नाम याद रखने हैं और जो सॉफ्टवेयर डिवाइसेस हैं या सॉफ्टवेयर हैं उनके नाम याद रखने हैं। तो यहाँ पे जैसे CPU, keyboard, printer, mouse, hard drive, ये सारे हार्डवेयर हैं। और सॉफ्टवेयर्स के नेम कौन कौन से हैं, तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक सॉफ्टवेयर है, तो जैसे विंडो टेन हो गया, ओ वन टू हो गया, जनरल सॉफ्टवेयर में अगर देखें तो M S power point, M S Excel, तो ये सारे क्या हैं, सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है, के एग्जाम्पल हैं। अब यहाँ पे देखें इनपुट आउटपुट डिवाइस, इनसे भी क्वेश्चन एग्जाम पेपर में पूछा जाता है। इनपुट डिवाइस के एग्जाम्पल चार दे दे तो इनमें से पूछ ले कि कौन सा इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस में से भी चार दे तो पूछे कि इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस है, या फिर कोई एक पर्टिकुलर डिवाइस का नाम दे दे तो पूछ ले ये डिवाइस कैसी डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, है ना, क्या है। तो इनपुट डिवाइस क्या है, तो कंप्यूटर सिस्टम में माउस, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, माइक्रोफोन आदि इनपुट देने के लिए इस्तेमाल होने वाले डिवाइस, इसलिए इन्हें इनपुट डिवाइस कहते हैं, जिनसे हम इनपुट दे सके। तो ये नाम याद रख लेना आप कि कौन कौन से हैं, माउस, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, माइक्रोफोन और कुछ एक्स अदर भी है, ठीक है। अब आउटपुट डिवाइस देख लें तो मॉनिटर, स्पीकर जैसे आउटपुट को प्रदर्शित करने के लिए बनाए गए डिवाइस आउटपुट डिवाइस होते हैं, ठीक है। तो इनमें कौन से है, मॉनिटर और स्पीकर, ये जो नाम है ये नोट कर लेना आप, ठीक है। और जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होंगी वो भी मैं एग्जांपल बता दूंगी कौन कौन से हैं, ठीक है। अब प्रोसेसिंग डिवाइस देखें तो क्या है, तो सीपीयू एक प्रोसेसिंग डिवाइस है जो डेटा को प्रोसेस करता है। अब इसी से एक क्वेश्चन पूछ लें कि चार डिवाइसों के नाम दे दे तो उसमें से पूछ ले which of the following Is an is a processing device, ठीक है। इनमें से कौन सा प्रोसेसिंग डिवाइस है, ठीक है, तो इसमें आपको बताना होगा। तो सीपीयू एक प्रोसेसिंग डिवाइस है जो डेटा को प्रोसेस करता है और परिणाम उत्पन्न करता है। सीपीयू में शामिल है, सीपीयू में क्या क्या शामिल है, तो वो है A L U, arithmetic logic unit, control unit और स्टोरेज डिवाइस। तो अब आपको क्या करना है कि इनकी फुल फॉर्म याद रखनी है। जैसे यहाँ पे सीपीयू की तो central processing unit, A L U का फुल फॉर्म तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सी यू का कंट्रोल यूनिट और स्टोरेज डिवाइस। यहाँ पर आप देखें यहाँ पर कि सॉफ्टवेयर की जो आवश्यकता है या ज़रूरत है वो हमें क्यों पड़ी नीड सॉफ्टवेयर की, तो COMPUTER चालू करने के लिए, पत्र टाइप करने के लिए, चार्ट का निर्माण करने के लिए, प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, डाटा को मैनेज करने के लिए, इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए, इन सब के लिए हमें सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ी। अब यहाँ पे देखें कि कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कौन कौन सी हैं, Ubuntu, Window, Mac operating system और अनुकूल सॉफ्टवेयर जो है जनरल सॉफ्टवेयर वो हैं जैसे M S Word, M S PowerPoint, Photoshop, C C है ना, GNOME player and browser. Browser में जो है वो है गूगल क्रोम और मोजिला फायरफॉक्स, है ना। सॉफ्टवेयर के कुछ उदाहरण है, ये सारे उदाहरण। अब आपको क्या करना है, ये सारे याद रखना है कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं वो कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है Ubuntu, Window, Mac operating system है ये। और यहाँ पे जो जनरल सॉफ्टवेयर है वो कौन से हैं, M S Word, M S PowerPoint, Photoshop, ये सारे हैं ना, प्लेयर और ब्राउज़र वगैरह, ये अनुकूलित सॉफ्टवेयर हैं। अब यहाँ पे जो आपको ये और एक और इम्पोर्टेंट टर्म याद रखना है, ब्राउज़र। तो ब्राउज़र के एग्जांपल कौन कौन से हैं, गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स, ये भी पूछ लेता है कभी कभी एज इट इज़. जब आप उन्हें सिंपल क्वेश्चन, आपको पता है हर पेपर में तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मॉडरेट, इजी और हाई लेवल। तो उनमें जो इजी लेवल के रहते हैं या मॉडरेट लेवल के, उनमें पूछ सकते हैं कि जैसे चार ऑप्शन दे दिए, गूगल क्रोम और भी दो तीन दे दिए, उनमें से पूछ लिया विच इज़ अ ब्राउज़र, इनमें से ब्राउज़र कौन है, तो गूगल क्रोम एक ब्राउज़र है, मोजिला फायरफॉक्स एक ब्राउज़र है, या चार मतलब कि कोई भी दे दिया गूगल क्रोम क्या है तो पूछ लिया गूगल क्रोम क्या है, तो ब्राउज़र है, सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, है ना, तो क्या है, तो अपन को लगाना पड़ेगा ब्राउज़र में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, ये गूगल क्रोम और मोजिला फायरफॉक्स इस टाइप से ब्राउज़र है, ये याद रखना, ठीक है। तो ये भी आप नोट करते जाना। तो सॉफ्टवेयर के ये कुछ उदाहरण है, ठीक है। अब डेटा और इन्फॉर्मेशन, डेटा और सूचना में क्या अंतर है, या डेटा और इन्फॉर्मेशन में, ठीक है। इन्फॉर्मेशन को सूचना बोलते हैं, तो इंग्लिश में इन्फॉर्मेशन, हिंदी में सूचना। अब और डेटा को हिंदी इंग्लिश दोनों में डेटा ही रहेगा, ठीक है। तो अब देखेंगे यहाँ पे डेटा क्या है, तो सूचना और तथ्यों और आंकड़ों का संग्रह है जो व्यवस्थित और अव्यवस्थित दोनों तरीकों से इकट्ठा किया जाता है। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या होता है, वो एक व्यवस्थित तरीका या ढंग होता है डेटा को कलेक्ट करने का, तो उसे सूचना या इन्फॉर्मेशन कह देते हैं, ठीक है। अब डेटा क्या है, जिसका COMPUTER द्वारा प्रोसेस कर जरूरी जानकारी प्राप्त की जाती है, सामान्य तौर पर ये एंड यूजर के लिए उपयोगी ही होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कि डेटा को Computer द्वारा प्रोसेस कर, यहाँ पे फिर से वही आ गया कि डेटा को Computer द्वारा प्रोसेस कर ज़रूरी जानकारी प्राप्त की जा सकती है और ये जानकारी ही इंफॉर्मेशन कहते हैं। इसी जानकारी को, सूचना को दोबारा फिर से डाटा के रूप में Computer द्वारा प्रोसेस किया जा सकता है। जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको दोबारा डाटा के रूप में Computer द्वारा प्रोसेस किया जा सकता है, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन और डेटा में ये अंतर है, तो ये आप जान लेना कि जो इंफॉर्मेशन होती है, सूचना होती है, उसे व्यवस्थित ढंग से मतलब इस्तेमाल किया जाता है, एक उसका वे होता है, तरीका होता है, तो वो इन्फॉर्मेशन बन जाती है। बाकी डेटा जो है वो अव्यवस्थित और व्यवस्थित दोनों तरीके से हो सकती है, ठीक है। अब बेसिक डेटा टाइप देख लें तो जो बेसिक डेटा के टाइप है वो हैं संख्यात्मक डेटा यानी कि numeric data, alpha numeric data यानी कि अक्षरात्मक डाटा, चिन्हात्मक डेटा यानी अल्फा न्यूमेरिक डाटा, और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे अल्फ़ाबेटिक डाटा होता है अक्षरात्मक, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे संख्यात्मक डाटा, पहले न्यूमेरिक डाटा, ये भी देख लें, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन एक बार आप देख लीजिए कि संख्यात्मक डाटा या न्यूमेरिक डेटा क्या है। तो न्यूमेरिक डेटा जो जिसमें नंबर्स बस हो, जैसे जीरो से नौ तक, और इसमें क्या हो साथ में जिसमें हम जैसी क्रियाएं करते हैं, जोड़ना घटाना, ये सारी क्रियाएं होती हैं, गणितीय क्रियाएं। और इसमें क्या होता है, इसमें अंकों के साथ दशमलव, दशमलव मतलब फुल स्टॉप, पॉइंट या फिर प्लस माइनस चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए किसी कक्षा के छात्रों के प्राप्त या किसी कार्यालय के कर्मचारियों के वेतन का डेटा, तो ये हो गया संख्यात्मक डेटा। अब अक्षरात्मक डेटा या अल्फ़ाबेटिक डेटा देखें तो वो क्या होता है, तो ऐसा डेटा जो केवल अंग्रेजी वर्णमाला के ए टू जेड या स्मॉल ए से स्मॉल जेड अल्फा मतलब कि कैपिटल और स्मॉल लेटर में जितने भी वर्ड्स हैं उनको मिलाकर बना हो, ठीक है। और क्या हो जिसमें खाली स्थान और स्पेस हो उसे अक्षरात्मक डेटा कहते हैं। उदाहरण के लिए किसी व्यक्ति का नाम, किसी शहर का नाम, किसी पुस्तक का नाम, यह सभी अक्षरात्मक डाटा है। अक्षरात्मक डाटा में आप बिंदुओं अथवा नंबरों का प्रयोग नहीं कर सकते, यानी एस के शर्मा ये अक्षरात्मक डाटा नहीं है। और जबकि एस के शर्मा ये जो वर्ड लिखा है ये क्या है, अक्षरात्मक डाटा यानी कि अल्फ़ाबेटिक डाटा है, क्योंकि इसमें अपन ने जो है बिंदुओं का इस्तेमाल नहीं किया और ना ही नंबरों का, ठीक है। जबकि इसमें हमने बिंदुओं का इस्तेमाल किया है, जैसे एस डॉट के डॉट ऐसे लिखा है। अब यहाँ पे देखेंगे चिन्हात्मक डेटा या अल्फ़ा न्यूमेरिक डेटा कौन से होते हैं, तो अल्फ़ा न्यूमेरिक डेटा क्या है, तो इसमें संख्यात्मक डेटा के साथ अक्षर और चिन्हों जैसे at the rate, hashtag, percentage वगैरह का प्रयोग किया जाता है, जिसमें गणितीय क्रियाएं नहीं की जा सकती हैं पर इनकी आपस में तुलना की जा सकती है, जैसे गणना के आंकड़े, कार्यालय कर्मचारियों के नाम, पदनाम, पता इत्यादि का डेटा। अब यूजेस ऑफ Computer के यूजेस क्या हैं, तो एजुकेशन में, हॉस्पिटल में, स्पोर्ट्स खेल में, बिजनेस व्यवसाय में, साइंस रिसर्च में, एंटरटेनमेंट में, गवर्नमेंट, डिफेंस, वेदर डिपार्टमेंट और बैंकिंग वगैरह में यूज किए जाते हैं।
अब यहाँ पर हम सबसे पहले देखें तो यहाँ पे बैंकिंग में जो है वो क्या है, तो बैंकिंग में हम देखेंगे यहाँ पर कि एटीएम में यूज किए जाते हैं पैसे डालने निकालने के लिए। तो एटीएम का जो फुल फॉर्म है वो है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। ये आपको याद रखना है, कभी-कभी ये फुल फॉर्म पूछ लेता है। अब ईसीएस का पूछे अगर तो ईसीएस है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस, जिसका यूज किया किया जाता है। जो ईसीएस का उपयोग लेन देन की प्रक्रिया को तीव्र व विश्वसनीय बनाने के लिए बैंकों में किया जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। तो हम जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं वो लोग चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी टाइप की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और साथ में आपको MCQ भी मिलेंगे। अभी मैं ये थ्योरेटिकल पार्ट है तो आपको ये नोट करते जाना इंपॉर्टेंट टर्म। अब इसी के बेस पर मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दूंगी जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है MCQ, तो फिर वो भी आपको करना है। तो इस टाइप से आपका पूरा जो पेपर की प्रैक्टिस है वो कंप्लीट होते जाएगी। तो पूरी वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और लास्ट में मैं आपको इंपॉर्टेंट टर्म्स भी बताऊंगी जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट टर्म कौन से हैं। तो जल्दी जाके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन उन लोगों तक भी पहुंचे। ठीक है, इंपॉर्टेंट टर्म देखते हैं अब यहाँ पे कि कंप्यूटर की गति को M I P S million instruction per second में मापा जाता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछ लिया जाता है कि जो कंप्यूटर की गति है उसको किस में मापा जाता है या स्पीड को किस में मापा जाता है। तो एम आई पी एस चार टर्म लिखे रहेंगे तो उसमें आपको चूज़ करना है एम आई पी एस, और एम आई पी एस का कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, तो मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। ये आपको पूरा नोट करना है और याद करके रखना है। अब यहाँ पे देखेंगे कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड को हर्ट्ज में मापते हैं। कंप्यूटर की गति या स्पीड को एम आई पी एस में और कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड को या गति को हर्ट्ज में मापते हैं। ठीक है, तो दोनों मैंने बता दी, कंप्यूटर की स्पीड एम आई पी एस और कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड हर्ट्ज में। अब हर क्षेत्र में कंप्यूटर के अनुप्रयोग के कारण आधुनिक युग को कंप्यूटर युग या कंप्यूटर एज की संज्ञा दी गई है। ठीक है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी फोर्थ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि 2 दिसंबर को इसमें बताया गया है कि 2 दिसंबर को प्रतिवर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस यानी कि कंप्यूटर लिटरेसी डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये भी एग्जाम में एज इट इज पूछ लिया जाता है कि 2 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है या फिर कंप्यूटर साक्षरता दिवस या कंप्यूटर लिटरेसी डे कब मनाया जाता है, तो 2 दिसंबर को। तो इस टाइप से ये पूरा जो है इंपॉर्टेंट टर्म और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह और पूरा जो Introduction of computer था वो कंप्लीट हो गया है। अब इसकी जो थ्योरी पार्ट है ये मैंने कंप्लीट करवा दिया है। अब मैं इसके MCQ करवाऊंगी जो इसी पर बेस्ड रहेंगे कंप्यूटर के, मतलब Introduction of computer पर। तो आप लोग पूरी वीडियो में एंड तक जरूर बन रहे और जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली हैं उनको भी ज़रूर देखें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए ऑल द बेस्ट. और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, लाइक करें और जो लोग चैनल पर नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.